हेलो गाइज, मेरा नाम है राजू और आप देख रहे हैं education 33। डियर, अगर आप पढ़ाई करते हैं और पढ़ा हुआ चीज़ आप दो दिन तीन दिन के बाद भूल जाते हैं तो ऐसा क्या करें कि पढ़ा हुआ चीज़ हमेशा के लिए याद रहे। तो video को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि आज की इस video में मैं आपको एक ऐसा टिप्स देने वाला हूं जिससे कि अगर आप उसे फॉलो करते हैं तो आप जो भी पढ़ेंगे वो ज़िंदगी भर तक आपके माइंड में छप जाएगा। तो फ्रेंड, पढ़ाई करने का एक नियम होता है, एक रूल होता है। ऐसा नहीं कि आप बुक को पलट रहे हैं, पन्ना पलट रहे हैं और पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं और आपका उसमें फोकस नहीं है और आपने 10 घंटा तक पढ़ लिया और आपका माइंड कुछ भी याद नहीं रखा, तो भाई वो पढ़ाई नहीं हुआ। ठीक है, ऐसा पढ़ाई कोई काम का नहीं है कि आप पेज को पलट रहे हैं, 10 घंटा पलट दिए, 10 दिन पढ़ लिए, पूरा मतलब, मतलब पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन आपका माइंड कुछ भी कैच नहीं कर रहा है, तो भाई वो पढ़ाई नहीं हुआ। ठीक है, पढ़ाई करने का रूल ये कहता है कि जैसे कोई आप बुक पढ़ रहे हैं तो पहला पेज जैसे पढ़ रहे हैं, जैसे कि पहला पेज में लिखा हुआ है कोई स्टोरी, मान लीजिए कि उसमें स्टोरी में लिखा हुआ है कि रमेश घर से निकला रोड पे, रोड पे उसको एक ऑटो मिला, ऑटो में बैठा और वो पटना चला गया। तो आपके माइंड में एक इमेजन आना चाहिए, आपके माइंड में एक फ़ोटो आना चाहिए, फिगर आना चाहिए कि रमेश अभी निकल रहा है घर से और रोड पे गया, रोड पे जाने के बाद ऑटो पकड़ा, ऑटो पकड़ने के बाद ऑटो कहाँ गया, पटना गया। तो कोई भी बुक में जो स्टोरी लिखा होता है फ्रेंड, उसको आप प्रेजेंट में रिलेट करें, ये ना कि पास्ट में। अगर आप पास्ट में सोच के करोगे तो भाई आपका माइंड कहेगा अरे यार वो तो बीत गया, अब उसको काहे सोच रहा है। आपका माइंड ये सोचना चाहिए कि वो चीज़ अभी हो रहा है, तो आपका माइंड एक अलग से मज़ा देता है, अलग से उसको टेंशन देता है, उस चीज़ को करने के लिए डोपामिन को रिलीज करता है। जैसे कि फ्रेंड मान लीजिए अभी मैंने आपको क्या बताया, रमेश घर से निकला, रोड पे गया, रोड पे उसको ऑटो मिला, ऑटो कहाँ गया, पटना गया। रमेश कहाँ गया, पटना गया। तो अब आपके माइंड में ये चीज़ अभी चल रहा होगा कि रमेश अभी घर से निकल रहा है, ठीक है, और वहाँ पे ऑटो एक उसको सामने से दिखाई दे रहा है और वो इशारा कर रहा है भाई साहब रुक जाओ। उसके बाद ऑटो में बैठा, ऑटो में बैठने के बाद पटना गया। भाई आपके माइंड में पटना वाला फिगर आना चाहिए, आपके माइंड में रमेश वाला फिगर आना चाहिए, आपके माइंड में रोड वाला फिगर आना चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई आप पढ़ रहे हैं लेकिन कुछ पता नहीं चला क्या पढ़ दिए और फिर बाद में पता चला अरे यार यही लिखा हुआ था। तो फ्रेंड अगर आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, अगर आप उसमें फोकस नहीं है, अगर आपका उसमें माइंड आपका फोकस में नहीं है, तो भाई वो पढ़ाई कोई काम का नहीं है। अगर आप पढ़ें तो पूरा फोकस के साथ पढ़ें, कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ें। जैसे कि कोई भी चीज़ पढ़ें तो उसके आपके माइंड में एक फिगर आना चाहिए, एक आपके माइंड में उसका एक इमेज बनना चाहिए कि ये चीज़ अभी हो रहा है, ये पहले नहीं हो रहा था, अभी हो रहा है। ठीक है, तो जैसे कुछ भी करें, कुछ भी पढ़ें तो उसको आप प्रेजेंट में रिलेट करें। ठीक है, जैसे आप कोई मूवी देखते हैं तो आपको लगता है कि मैं ही यार इस मूवी का हीरो तो मैं ही हूँ, आपको ऐसा इमेजन होना चाहिए, आपको लगने लगता है कि काश मैं भी इसके जगह पे फिट हो जाता, मैं भी अजय देवगन बन जाता, मैं भी शाहरुख खान बन जाता। तो वही होता है, आपका वहाँ पे फोकस बना हुआ है, आपके वहाँ पे इमेजन दे रहा है, वीडियो तो इमेजन दे ही रहा है। और अगर आप कोई भी चीज़ को पढ़ें तो इमेजन के साथ पढ़ें, अपने वो भी सोचें कि स्टोरी जो आप पढ़ रहे हैं वो भी सोचें कि एक मूवी चल रहा है, कोई एक मूवी हो रहा है इसमें। जैसे कि फ्रेंड अभी आपको अगर कोई पूछ दे कि दिलवाले मूवी में अजय देवगन का नाम क्या था, तो आप तुरंत बोलेंगे अरुण, ठीक है। और उसमें कौन लड़की थी हीरोइन का, उसमें क्या नाम था, उसमें आप बोल देंगे तुरंत कि सपना, उसके प्यार में पागल था। तो भाई यही होता है, मूवी जो आप देखते हैं उसमें आप एक डोपामिन रिलीज होता है। और क्यों डोपामिन रिलीज होता है? क्योंकि आपका माइंड एक प्लेजर देता है, इमेजन एक प्लेजर देता है, आपको उसमें मज़ा आता है और बार-बार उस मूवी में आप अट्रैक्ट होते हो, मूवी को देखने में अट्रैक्ट होते हो। क्यों होते हो? क्योंकि आपको मज़ा दे रहा है। तो ऐसे ही होता है पढ़ाई फ्रेंड, बस आपके पास कोई सीन नहीं चलता है, ठीक है। तो ऐसे ही फ्रेंड अगर आप पढ़ाई को फोकस के साथ पढ़ाई करते हैं तो आपका माइंड ऑटोमेटिक इमेजन बनाता है, ठीक है। तो ऐसा कोशिश करें कि पढ़ाई करते समय आप फोकस के साथ पढ़ें, कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ें और पढ़ाई करने के अलावा आपके माइंड में कुछ और नहीं होना चाहिए। जैसे कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो सिर्फ पढ़ाई ही कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे अगर करेंगे तो आपके माइंड इमेजन देता है, इमेजन ज़िंदगी भर याद रहता है, जैसे कि आपके माइंड में मूवी याद है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो, अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की वीडियो आपसे कभी मिस ना हो पाए। Thank you friend.